अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel cooking and stitching ideas. अगर जेंट्स बनियान आपकी पुरानी हो गई है, फट गई है तो जल्दी से उसको सर्कल में काट लें। ये देखिए मैंने जो है डिनर सेट की छोटी सी प्लेट ली है और इसको जो है ना उसी के मुताबिक काट लिया था। जो थोड़ा सा डैमेज एरिया था बनियान का वो कट कर दिया और सेंटर से हमने इसको इस तरह से जो है ना देखिए बाकी वाला हिस्सा जो है कट कर लिया। इसकी मेजरमेंट मैं आपको साथ साथ बताऊँगी। नीचे से हमने इसको थोड़ी सी गुलाई में कट कर लेना है और सेंटर में हमने पूरी जो सेंटर जो इसका होगा ना वो मैंने निशान लगा लिया है। और जो है ये देखिए नीचे से मैंने इसको गुलाई में कट कर लिया था। अब सेंटर से पूरा इसका निशान हम लगा लेंगे और अब जो इसकी मेजरमेंट दिखाती हूँ, पाँच इंच जो है इसकी लंबाई है और चार इंच इसकी चौड़ाई है और सर्कल जो है वो चार इंच का है हमारा। तो अब जो है एक और मैंने पार्ट कट कर लेना है। वो देखिए लंबाई चौड़ाई जो है इसकी मैंने ऊपर मेंशन की हुई है, तकरीबन पाँच इंच लंबा है और साढ़े चार इंच जो है ना इसकी चौड़ाई है। तो इस हिस्से को भी हमने कट कर लेना है। अब हमने बनियान को जो है फिर से फ़ोल्ड कर लेना है, डबल फोल्डिंग इसकी की है और लंबाई मैंने इसकी रखी है चार इंच और चौड़ाई मैंने रखनी है तकरीबन दो इंच। इन दोनों हिस्सों को हमने कट कर लेना है, यानी ऊपर से तो जॉइंट है या नीचे से जो है ना ये मैंने इस तरह से कट कर लिया है। तो कट करने के बाद आगे से मैंने इसको गुलाई में करनी है, वो साथ साथ मैं आपको बताती जाऊँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने डोल बनानी है और सारी चीज़ें जो है मैंने इसकी कट कर ली हैं। अब ये देखिए सर्कल जो था साइड पर मैंने सिलाई लगा ली थी, सेंटर से थोड़ा सा कट किया और इसको हमने सीधा कर लेना है। और सीधा करने के बाद इसके अंदर मैंने जो है कॉटन फिल कर लेनी है, यानी रुई जो भी आपके पास पड़ी है ना वो अच्छी तरह से फिल करनी है, इतनी ज़्यादा फिल करनी है इसके कि बिल्कुल ये टाइट हो जाए, बिल्कुल गोल ये बन जाए। तो ये देखिए बिल्कुल बॉल की तरह ये हमारी बन चुकी है। तो इसको अच्छी तरह से हमने जितना भी हो सकता है ना आप जो है ना इसको कवर करें। कवर करने के बाद जो है पीछे से हमने जो इसकी कटिंग की थी ना वो हमने सिलाई इसकी कर लेंगे सुई की मदद से। देखिए बिल्कुल इसको हमने पक्का कर लेना है ताकि जो कॉटन है बिल्कुल भी बाहर ना निकले। इसको पक्का करने के बाद जो है हमने बाकी चीज़ें इसकी रेडी कर लेनी है। ये देखिए ये वाला एक सर्कल जो है तैयार हो चुका है। अब ये देखिए ये वाला इसकी जो लेग्स है वो कट की है मैंने, यहाँ से मैंने गुलाई में जो कट कर ली है मैंने इसकी स्टिचिंग कर ली थी, यानी सेंटर से हाफ़ इंच मैंने छोड़ा था और सेंटर से मैंने करने के बाद ये देखिए इसको कट कर लिया और इसको सीधा कर लिया। इसको हमने सीधा कर लिया और ये देखिए जी इसकी लेग्स जो है डोल की तैयार हो चुकी हैं। अब ये सेंटर वाला हिस्सा था तो ये हमने जो है ना इसको सिलाई कर लेना है एक तरफ से, क्योंकि एक तरफ से ये बंद है तो एक तरफ से मैंने सिलाई कर लिया और यहाँ इसके साथ हमने इसको जॉइंट कर देना है उल्टी उल्टा करके। जॉइंट मैंने किस लिए करना है वो भी मैं आपको आगे बताऊँगी। अब इसके अंदर हमने कॉटन फिल कर लेनी है, अच्छा अच्छी तरह से टाइट करके हमने कॉटन फिल करनी है इसके अंदर। जॉइंट मैंने बाद में इसलिए किया था ताकि हमने मैंने ये बैठने वाली डोल बनानी है, यानी खड़े वाली डोल नहीं बनानी है। अगर आपने एक ही बार कटिंग करनी है ना तो वो खड़े वाली डोल आपकी बन जाएगी। तो ये मैंने बैठने वाली बनानी है, तो इस तरह से मैंने जो है ना इसको डबल में जो है ना स्टिच किया है। अब ऊपर से हमने मोटा मोटा टांका इस तरह से लेना है और इसको जो है ना खींच लेना है धागे को और बिल्कुल इसको पक्का जो है हमने टाइट अच्छी तरह से स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद हमने डोल को अच्छी तरह से इसकी रुई है इसको दबा दबा के बिल्कुल सेट कर लेना है। अब ये देखिए दो चीज़ें इसकी तैयार हो चुकी हैं। अब जो इसके बाजू थे ना वो भी मैंने कट कर लिए थे और आगे से मैंने थोड़े से गुलाई में लिए हैं और साइड से जो है ना पूरी इस तरह से हमने बारीक से इसकी सिलाई लगा लेनी है और आगे से गुलाई में सिलाई लगाने के बाद जो है इसको मैंने सीधा कर लेना है। अच्छा सिलाई इसलिए नहीं बता रही है आपको साथ साथ कि वीडियो जो है ना बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो ये देखिए इसको मैंने सीधा कर लिया। सीधा करने के बाद इसमें भी हमने कॉटन फिल कर ली अच्छी तरह से टाइट वाली कॉटन।
तो इसको भी हमने सुई से स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद जो है हमने ये डोल के साथ अटैच करनी है। किस टाइम पे करनी है वो आपको मैं साथ साथ बताती जाऊँगी। देखिए सारी चीज़ें हमारी रेडी हो चुकी हैं। पहले हमने जो डोल का जो फेस है वो हमने बना लेना है। पहले इसके मैंने जो है ना हेयर्स बना लेनी है। कोई भी आपके पास जो धागा पड़ा हो तो उनका धागा मैंने यहाँ लिया है। यहाँ अब मैं जो है एक तकरीबन पेपर ले रही हूँ। तकरीबन इसकी जो चौड़ाई है चार इंच के करीब है। तो इसको मैंने इस तरह से धागे को जो है ना फोल्ड करते जाना है, इसके ऊपर जो है ना कवर करते जाना है। खूब सारा धागा इसके ऊपर मैंने लपेट लिया। अब जो है कैंची की मदद से हमने इसको कट कर देना है। तो ये हमारे जो है ना डोल के बाल जो है तैयार हो गए हैं। देखिए इसको हमने अटैच किस तरह से करना है, इसके लिए लाजमी नहीं है कि आपने जो है हॉट ग्लू ही यूज़ करनी है। आप धागे की मदद से और सुई धागे की मदद से भी इसको लगा सकते हैं। मैं सुई धागे की मदद से इसको लगाऊंगी ताकि जो है जितना मर्ज़ी आप इसको कंघा भी करेंगे ना, ये बिल्कुल भी बाल नहीं उतरेंगे। तो इस तरह से थोड़े थोड़े मैंने जो है ना इस तरह से लेने हैं धागे और इसको जो है ना अटैच करती जाऊँगी साथ साथ। देखिए सारे मैंने जो है ना इसको सर्कल लगा लिया था मैंने पहले, यानी डबल सर्कल में मैंने इसको जो है ना इस तरह से लगा लेनी है बाल सारे। जितने मर्ज़ी आप लंबे लेना चाहते हैं उसी तरह से ले लेते हैं। जितना आपके पास यानी धागा है उसके अकॉर्डिंग आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने सारे जो है ना धागे सुई की मदद से इस तरह से लगा लिए हैं। अगर आपको इससे मुश्किल लगती है तो आप जो है ना हॉट ग्लू की मदद से लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से तैयार हो गए। अब ये जो है ना एक मैंने सेंटर से अच्छी तरह से फोल्ड कर लिया, डबल फोल्डिंग की है, डबल धागा मैंने जो है ना इस तरह से दोनों तरफ से करके और इसके इस तरह से कट कर लिया। अब ये दो जो हैं इसके पार्ट इस तरह से बनाए थे और यहाँ मैंने ग्लू स्टिक जो है ली है, यानी ये जो आपके पास हॉट ग्लू पड़ी है वो आप ले सकते हैं, या फिर जो है ना यू एच यू यहाँ पे मैंने यूज़ किया है, यू एच यू से भी बिल्कुल भी नहीं उतरेगा ये आपका। तो यहाँ से थोड़ी सी यू एच यू मैंने लगानी है और यहाँ पे हमने इसके जो फ्रंट वाले जो बाल हैं ना वो वाले अटैच कर देने हैं। तो अटैच करने के बाद जो है ना इसको थोड़ा सा सेट भी करना है हमने। बाद में मैंने इसको सुई की मदद से अच्छी तरह से पक्का भी कर दिया था ताकि बिल्कुल भी निकले ना, हिले ना बिल्कुल भी। तो ये देखिए बिल्कुल जो है ना प्यारे से ये बाल हमारे जो है ना आगे वाले हो चुके हैं तैयार। इसको हम कॉम करेंगे, कंघा करेंगे। कंघा करने के बाद जो है हम इसकी थोड़ी सी कटिंग भी करनी है। देखिए पिछले वाले बाल भी जो है मैंने अच्छी तरह से कंघा कर लिया, बिल्कुल भी नहीं निकला कोई भी धागा इसमें से। अच्छा ये देखिए धागा करने के बाद जो है ना इसकी इसकी आइज़ बनाएंगे और निशान हमने लगा लेना है हल्का हल्का सा। उसके बाद जो है हमने इसके सारे जो है ना वो चीज़ें अटैच करनी है। अब ये आइज़ मैंने लगा ली, मेरे पास कोई मोती नहीं थे तो मैंने बटन के ऊपर थोड़ा सा कवर जो है ना कपड़ा कवर करके फिर जो है इसके साथ जो है ना इसकी आइज़ बना दी थी। तो ये देखिए यू एच यू की मदद से आइज़ की लगा दी। छोटा सा नोज़ जो है देखिए सेंटर में मैंने मोती रखा और इसको अच्छी तरह से फोल्ड किया बनियान को और ये जो है धागे की मदद से खूब अच्छी तरह से कट करके फोल्ड करके और कट कर लिया। ये हमारा प्यारा सा जो नोज़ है टोल का तैयार हो गया। यहाँ भी हमने यू एच यू यूज़ करनी है, यू एच यू की मदद से इसको हम लगा लेंगे। देखिए यहाँ से थोड़ा सा हमने यू एच यू लगाना है और उसके बाद जो हमने ये नोज़ जो है अटैच कर देना है। यहाँ से इसकी हमने लिप्स भी बना लेनी है। ये देखिए सुई की मदद से जो है ना मैंने ऊनी धागा यूज़ किया है यहाँ पे, तो आप जो है पेंसिल की मदद से भी ये सारे निशान लगा सकते हैं या फिर धागे की मदद से आप इस तरह से बना सकते हैं। ये देखिए प्यारा सा हमारा फेस जो है तैयार हो चुका है। थोड़ी सी यू एच यू लगा के मैंने इसको जो थोड़ा सा लगा लिया था, उसके बाद सुई की मदद से हर तरफ से मैंने इसको स्टिच कर दिया, बिल्कुल इसको पक्का कर दिया, टाइट कर दिया ताकि बिल्कुल भी ये उतरे ना। अब इसके साइड के जो बाजी हैं निशान लगा के बिल्कुल सेम टू सेम होने चाहिए, वो मैंने अटैच कर दिए सुई की मदद से।
अभी इसका फ़्रॉक जो है पहले ही स्टिच किया हुआ था तो वो हम जो है इसको पहना देंगे। आप बेशक जो है सिंपल कपड़ा लेके उसमें सिर्फ चुन डालें ऊपर नेक वाली साइड से और जो है साइड पे जो है ना बाजू कट करें और बस जो है इस तरह से भी इसको पहना सकते हैं। लेकिन प्यारा सा फ़्रॉक पहले ही मैंने स्टिच किया हुआ था, छोटा सा कपड़ा मेरे पास पड़ा था और ऑर्गेन्जा मैंने लगा के इसका फ़्रॉक जो है स्टिच कर दिया था। ये देखें बहुत ही खूबसूरत सा प्यारा सा जो है ना इसका लुक आई है इसकी डोल की। तो ये सारी जो है डोल हमारी तैयार हो चुकी है। अब हमने इसके बालों की जो है अच्छी तरह से कटिंग कर लेनी है, बिल्कुल बैलेंस जो है हम कर देंगे। पीछे से भी आपने जितने बाल रखनी है रख सकते हैं। अभी एक बैंड मैंने बनाना है, ये कपड़ा मेरे पास बहुत ही प्यारा सा पड़ा हुआ था बॉर्डर वाला, तो मैंने जो सर पे इस तरह से अटैच कर दिया और पीछे से जो है ना इसके बाल ये देखें इस तरह जिस तरह पोनी होती है ना वो उस तरह से मैंने इसको ले गई हूँ पीछे से। तो अब जो है यहाँ से मैंने स्टूल की मदद से पक्का कर देना है। साइड जो कान वाली साइड है वहाँ से दुपट्टा इसका पक्का कर देना है और साइड से भी इसकी मैंने कैप बनाई थी वो गुम हो गई है, तो इस वजह से मैंने जो है ना ये वाला बैंड इसको बना लिया था। तो ये देखिए इस तरह से जो है ये कंप्लीट जो है मेरी डोल तैयार हो गई है माशाल्लाह से। पीछे मुझे थोड़ा सा खाली लग रहा था तो मैंने जो है ये कॉटन की बो बना के जो है इसके ऊपर अटैच कर दी, यानी कपड़े की मैंने वो बनाई थी और वो जो है इसके साथ लगा दी। ये देखिए माशाल्लाह कितने खूबसूरत जो है हमारी डोल बनी है। आपके छोटे से इसके पाँव भी बना सकते हैं, हैंड भी बना सकते हैं, यानी कोई भी रेड कलर का कपड़ा लेके वो आप इसी तरह से जो है ना अटैच कर सकते हैं इसको। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।